नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रतन के गुपता है और इस वीडियो में हम बात करेंगे बी गुड और बी ब्रेग यानि कि अच्छे के साथ तागत भर भी बनना चाहिए दोस्तों अक्सल होता क्या है कि बच्पन से ही हमको यह सिखाया जाता है चाहे हमारा घर हो पाहर हो स्कू सुप्र splendid भी मनोब कि एक घटना के माद्यन से समझाने की कोशिश करता हूँ कि अच्छे के साथ तागत वर भुणा क्यों जरूरी जंगल में एक अगर अचानक सेर के सामने आजाए पिन दन एसकी का बुरा नहीं घेता है तो क्या होता है किसकी जीत होती है ओबियस सेर जीता है उनिकी वो हिरन को मार के खा जाता है हिरन अच्छा है बड़ उसके बावजूत भी वो नहीं जीता उसको पनी जान गवाने पड़ी क्योंकि वो तागतबर नहीं था कुछ और घटनाओं के माध्यान जैसे समझने की कोशिश करते हैं अक्षे के साथ क्यों जरूरी है वहसी सरी राम रावण से युद्र में क्यों जीत पाए क्योंकि वो सिर्फ अच्छे थे नहीं वो अच्छे के साथ सब्धेष सब्सक्राइब उन्हें थे इसलिए उन्हें नावड को पराचित किया कि श्री किष्ण भगवान जी का उधारन लेता हैं श्री किष्ण भगवान जी कंद से क्यों जीत पाई वो तागतबर भी थे यानि अच्छे के साथ तागतबर होना बहुत जरूरी है इस दुनिया में सर्वाइब करने के लिए तो दोस्तों पूछना सुनू करें यहीं अच्छे तो बने अच्छे के साथ सा तागत भर भी बने जिससे आप आपके उपर होने वाले आक्रमणों का जबाब दे पाएं और अपने सत्रों को परास्त कर पाएं उम्मीद है कि आप बी ब्रे और बी गुड दोनों की महत्तोता समझ गये ह ता अच्छे होने के साथ सार्च तागत पर भी धियान देंगे चाहे वह फिजीकल स्टैंथ हो मेंटल पर को इमोस्टत हो हर तरीके से अपमें आपको मद्बूस बनाएंगे उम्मीद है ये वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और आगे के वीडियो के इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाद बैल बटन प्रेस करना ना भूलें All the best for your future नमस्कार